नमस्कार बचों, कक्षा नूमी के लिए दो बैलों की कथा अध्याय में से अध्याय सामगरी आपके लिए दो बैलों की कथा मुनशी प्रेमचंद द्वारा लिखीत एक कहानी है इस कहानी को पढ़ने के बाद विद्यार्थियों में शर्वन और वाचन आधिकोशनों का विकास होगा विद्यार्थियों में पशू पक्षियों के प्रती दया भावना का विकास और मानवे गुणों का विकास करना इस कहानी के आपक्षित अधिगम लक्षे होंगे कहानी के मुख्य पात्रों पर नज़र डालते हैं मुख्य पात्रों में जूरी जो हीरा और मोती नामक दो बैलों का मालिक है हीरा और मोती ये जूरी के दो बैल है जिन पर कहानी आधारित है गया नामा के एक पात्र है जो जूरी का साला है और एक छोटी बच्ची है जो गया की बेटी है और जिसको बैलों से सहानू भूती है कहानी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कहानी दो बैलों पर आधारित है जिनके नाम है हीरा और मोती इस कहानी के लेखक मुझ्शी प्रेम चन्द है कहानी में दोनों बैलों के आपसी प्रेम वह अपने मालिक के प्रती उनके लगाव को दिखाया गया है कहानी में बैलों के माध्यम से बहुत से नीती विश्यक मुल्ले भी उभर कर सामने आये हैं जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे हीरा और मोती हीरा और मोती का आपस में गहरा प्रेम था दोनों एक दूसरे को सूंग कर और चाट कर अपना प्रेम पर कट करते थे उस जगे को नांद कहा जाता है अगर एक नांद में असे मुह हटा लेता तो दूसरा भी चर्णा छोड़ देता था एक को मुसीबत में देखकर दूसरा उसकी सहायता करता था दोनों एक दूसरे का पूरा ख्याल रखते थे इन बातों से पता चलता है कि हीरा और मोती दोनों में कितना प्रेम था जूरी का बैलों के प्रतिव्यवार जूरी अपने दोनों बैलों को बहुत प्यार करता था वे दोनों के खाने और सुक्स विधाओं का पूरा ध्यान रखता था वे उन्हें खाने को अच्छा चारा देता था और प्यार से उनकी पीट सैलाता था दोनों बैल भी जूरी को बहुत प्यार करते थे दूसरी तरफ जो गया था उसका बैलो के प्रती कैसा व्यवार था कुछ समय के बाद जूरी अपने दोनों बैलों को गया के घर बेज देता है तो वहाँ पर जो गया का व्यवार है बैलो के प्रती वो कैसा था गया बैलों के साथ अच्छा व्यवार नहीं करता था वहें उन्हें खाने को सूखा भूसा देता था हल में जोतने पर वहें उन्हें डंडे से मारता था दोनों बैल गया के इस विवार से दुखी रहते थे जो छोटी बच्ची थी गया की बेटी उसका बैलों के प्रतिक ऐसा विवार था गया कि एक बेटी थी उसकी मा मर चुकी थी उसकी सोतेली मा उसे प्यार नहीं करती थी वे उसे मारती पीटती थी दूसरी तरफ बैलो के साथ भी यही विवार हो रहा था बैलो की ऐसी हालत देखकर छोटी बच्ची का बैलो के प्रती प्यार उमड़ाया वे हमने रोटी भी खिलाती थी, एक रोटी से बैलों का पेट तो नहीं बरता था, लेकिन उन्हें संतोश मिलता था कि कोई है जो उन्हें प्यार करता है कांजी होस की घटना, कांजी होस एक ऐसा स्थान था जहां पशुमों को पकड़ कर रखा जाता था वहां प्रती दिन पशुमों की हाजरी ली जाती थी, हाजरी यह जानने के लिए ली जाती थी कि कोई पशु भाग तो नहीं गया छोटी बच्ची ने बैलों को भगा दिया था, लोगों ने एक मटर के खेत से उन्हें पकड़ कर कांजी होस में बंद कर दिया था वहां पर बहुत से दूसरे पशु भी थे, एक दिन हीरा और मोती ने वहां से भागने की सोची हीरा ने अपने नुकीले सिंगों से बाड़े की कच्ची दिवार गिरा दी, एक एक करके सभी पशु वहां से निकल गए उस समय मोती खुटे से बना था, उसने हीरा से कहा कि वह बाकी पशुओं के साथ वहां से निकल जाए लेकिन हीरा अपने दोस्त को छोड़ कर नहीं गया, मालिक आया और उसने हीरा पर काफी डंडे बरसाए इस परकार हीरा ने अपने दोस्त मोती के साथ अपनी सच्ची दोस्ती का परीचा दिया इसमें कुछ मुहावरे भी आये हैं, उन मुहावरों के अर्थ लिक कर उनके वाक्य बनाने है इट का जवाब पत्थर से देना, दिल भारी होना, कामचोर बनना, नोदो ग्यारा होना, खबर लेना ये सब मुहावरे हैं जो इस पार्थ में आये हैं, इन से संबंधित वाक्य भी विद्यार्थियों को बनाने है एक निपात पर नज़र डालते हैं, निपात पहला वाक्य है, मैं भी जोर लगाता हूँ दूसरा वाक्य, मैंने कहा तो था, तीसरा वाक्य, मेरी बात तो सुनो जो था, बस इतना ही काफी है वाक्य में किसी बात पर जोर देने का काम करने वाले शब्दों को निपात कहते हैं जैसे उपर लिखित वाक्यों में पहले वाक्य में भी दूसरे वाक्य में तो तीसरे वाक्य में भी तो और चोथे वाक्य में ही ये निपात के उधारण है इस परकार इस अध्याय से सम्मंदित महत्पून बातें इसी के साथ समाप्त भी धन्यवाद